परिचे अंकिता, हम जानते हैं कि जनन सभी जीवों की वहक्षमता है जिसमें एक जीव लगभग अपने समान गुणों वाले एक छोटे से जीव को जन्म देता है हाँ, हम ये भी कह सकते हैं कि जनन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्रजातियां यानि स्पीशीज आगे बढ़ती हैं तो आओ, अपने इस नए अध्याय में हम जनन के बारे में विस्तार से चर्चा करें उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे जनन को परिभाशित करना, विभेनता का महत्व ग्याद करना, जनन के प्रकारों को पहचानना अलेंगिक जनन को समझना, विखंडन को समझना, मुकुलन की प्रक्रिया का अध्ययन करना, बीजाणू समासंग की प्रक्रिया को समझना, पुनरुद भवन को समझना, खंडन की प्रक्रिया को समझना, काईक जनन को समझना जीवों की समुचित प्रतिकृती, एक यही प्रजाती यानि स्पिशीज के विभिन जीव एक समान दिखाई देते हैं, क्यूंकि उनके अभीकल्प यानि डिजाइन समान होते हैं. जनन प्रक्रियद्वारा शारेरिक अभिकल्प के ब्लूप्रिंट निर्मित होते हैं. हम ये पहले से ही जानते हैं कि प्रतिक जीव कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है, तथा प्रतिक कोशिका में केंद्रक में गुण सूत्र पाये जाते हैं. DNA के रूप में जनक से गुणों की संतती पीडी में पहुचाने के लिए इन गुण सूत्रों में सूचनाई एकत्रित होती हैं. DNA में प्रोटीन संशलेशन हेतू सूचनाई निहित होती हैं. प्रतिक कोशिका विभाजन के बाद DNA प्रतिक कृतियन होता है तथा दो प्रतियां बनती हैं. कोशिका विभाजन के परिणाम सवरूप प्रतिक कोशिका दो संतती कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है. विभिनता का महत्व निकेत भरे हुए हैं बाहे कारकों जैसे ताप, जलिस्तर, उलकापात के कारण निकेत में अचानक प्रबल परिवर्तन आ जाते हैं परिडाम स्वरूप, संपून समाष्टी नश्ठ हो जाती है किन्तु कुछ जीवों के बच जाने की संभावना रहती है हम उप्रयुक्त चर्चा को एक उदारन की सहयता से समझ सकते हैं शीतोष्ण जल में पाई जाने वाले जीवाणों की कोई समझ्ठी है तथा वैश्विक उश्मी करण के कारण जल का ताप यदी बढ़ जाता है तो अधिकतर जीवाणों व्यष्टी मर जाएंगे शन्तु उश्ण प्रतिरोधी क्षमता वाले कुछ परिवर्द ही जीवित रहते हैं तथा व्रिध्धी करते हैं अतहा विभिनताएं प्रजातियों यानि स्पेशीस की उत्तर जीविता बनाए रखने में उपयोगी हैं जनन के प्रकार अलेंगिक जनन जनन दो प्रकार का होता है अलेंगिक जनन, लेंगिक जनन जब संतिती की उत्पत्ती एकल जनक द्वारा युगमक यानी गैमीट निर्मान की भागेदारी के साथ अथवा इसकी अनुपस्थिती में हो तो वो अलेंगिक जनन कहलाता है उधारण अमीबा में दुईखंडन, हाइडरा में मुकुलन, राइजोपस में बीजानू समासंग और पुषपी पौधो में काईक जनन अलेंगिक जनन में कोशिका विभाजन असमसूत्री या समसूत्री होता है, जो नए जीव उत्पन्न होते हैं, वे बिलकुल अपने जनक से मिलते जुलते होते हैं, तथा ये एक तीवर गुणनात्मक यानी बहुली करणविदी है अलेंगिक जनन की कमिया ये हैं कि इसमें एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में एक समान जीव ही उत्पन्न होते हैं, तथा जैव विकास संभव नहीं हो पाता है, जिससे की विविदता उत्पन्न नहीं होती है विखंडन विखंडन में पूर्ण विक्सित जनक दो या दो से अधिक संततियों में विभक्त हो जाता है एक कोशिकी ये जीवों जैसे अमीबा, पैरामीशियम, तथा अन्य प्रोटजवा में अलेंगिक जनन की यह सबसे सरल्विदी है विखंडन दो प्रकार का होता है, दोईखंडन और बहुखंडन अनुकूल परिस्थितियों के दौरान एक कोशिका का दो, एक समान कोशिकाओं में विभक्त होना ही दोईखंडन कहलाता है इस विधी में असम सूत्री विभाजन द्वारा सर्व प्रतम केंद्रक दो भागों में विभक्त हो जाता है, तथा उसके बाद कोशिका द्रव में विभाजन होता है। अंतमिक कोशिका दो संतती कोशिकाओं में विभक्त हो जाती है। उधारण, जीवाणू, यीस्ट, युगलीना, अमीबा तथा पैरामीश्यम। पहु खंडन जनक खंडन होता है। इसमें प्रतिकूल परिस्थितियों के दोरान जनक का शरीर स्वाता ही अनेक संतती कोशिका में विभक्त हो जाता है। कोशिका का केंद्रक लगतार विभाजित होकर अनेक केंद्रक बनाता है। प्रते केंद्रक कम मात्रा के कोशिका द्रव्य से घिरा होता है, तथा पुटी यानि सिस्ट में अनेक संतती कोशिकाओं उत्पन्न होती हैं। अनुकूल परिस्थितिय पुटी यानि सिस्ट तूट कर छोटी संततियों को मुक्त करता है। बहु खंडन का उधारण मलेरिया पडजीवी प्लेस्मोडियम है। मुकुलन में एक या एक से अधिक एक कोश किये या बहु कोश किये बाहे वृद्धी जिन्हें कलिकाएं कहते हैं जनक शरीर के उपर या अंदर उत्पन हो जाती हैं। हाइड्रा पुनर जनन की क्षमतावाली कोशिकाओं का उप्योग मुकुलन के लिए करता है और इसके कारण एक स्थान पर कलिका यानी मुकुल विक्षित हो जाती है। यह कलिका यानी मुकुल वृद्धी करके एक नन्ने जीव में बतल जाता है तथा पून विक्षित होकर जनक से अलग होकर सौतंत्र जीव बन जाता है। बीजाणू समासंग इसे बीजाणू धानी कहते हैं। इसमें बीजाणू पाए जाते हैं जोकी नए रायजोपस में विक्षित हो जाते हैं। पूनरुद्भवन यानी पूनरजनन पूनरुपेन विभेदित जीवों में अपने काईक भाग से नए जीव के निर्मान की क्षमता को पूनरुद्भवन कहते हैं। इसमें जीव के शरीर का कटा या तूटा हुआ भाग विध्धी या पुनरुद्भित होकर एक नया पूनर जीव विक्षित हो जाता है। सरल जीव जैसे हाइडरा और प्लेनेरिया को कई टुकड़ों में काड़ देने पर ट्रतीक टुकड़ा विक्षित होकर पूनर जीव कर निर्मान कर देता है। खंडन में जनक का शरीर, तरंग की क्रिया, पुराने भागों की म्रित्यू और अप घटन द्वारा दो या दो से अधिक छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाता है। सरल सनचना वाले बहु कोशिक जीवों में जनन की सरल विधी कारे करती है। उधारंड ता स्पाईरोगाईरा समानेता विक्सित होकर छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाता है। ये टुकड़े अत्वाखंड नए जीव यानि व्यस्टी में विक्सित हो जाते हैं। सभी जन्तों में चप्टे क्रिमी शरीर का खंडन दर्शाते हैं जो की नई जीवों यानी व्यस्टी में विक्सित हो जाते हैं। शैवाल जैसे की पैरोगाईरा में खंडन पाया जाता है। काईक जनन गुणन यानी बहुली करण की वह प्रक्रिया है जिसमें जनन अंग की सहायता के बिना ही पौधे के पुराने भागों जैसे तने, जड़ों तथा पत्तियों से एक नया पौधा विक्सित हो जाता है। काईक प्रवर्थन दो प्रकार का होता है। प्राकृतिक काईक प्रवर्थन और कृत्रिम काईक प्रवर्थन। सभी बीजवाले पौधों में प्राकृतिक काईक प्रवर्थन बहुत प्रचलित है। ये तीन प्रकार का होता है। जणों द्वारा, तने द्वारा और पत्तियों द्वारा जणों द्वारा कुछ पौधे अपने उपर अपस्थानिक कलियों का विकास करते हैं, उधारण अम्रूद और शीशम कुछ गाटदार अपस्थानिक जड़ों के अलावा अपस्थानिक कलियों में भी उच्चित मात्रा में भोजन पाया जाता है। उधारण, दहिलिय तथा शकरकंदी तने द्वारा, कुछ पौदे तने के बिखरने तथा शाकित प्रकंदों द्वारा काईक जनन करते हैं। उधारण, केला, अदरक तथा हल्दी तना कंद आलू तथा चुकंदर में पाय जाते हैं। आलू का कंद भुमिगत शाकित तने का एक फूला हुआ शिर्षयस्त भाग होता है, जिस पर की अनेक आखें या गाठें पाय जाती हैं। प्रत्येक आख में एक या अधिक कलिकाएं पाय जाती हैं। आख पर पाय जाने वाली कलिकाओं से नए पौधे उत्पन्न होते हैं। आलू के पौधे कंदों द्वारा उगाय जाते हैं। बीचों द्वारा नहीं। उपरी भुस्तारी एक वाईविये कमजूर तना होता है। जैसे की मैदानी खास पुदीना जो की सतह पर फैल कर पर्व संधियों पर अपस्थानिक जणों को जन्म देते हैं। जब पौधे का पुराना भाग मृध्ध हो जाता है तो जनक पौधे से शाखाएं अलग हो जाती हैं। तथा स्वतंत्र पौधों का निर्माण करती हैं। बल्व भी कलिकाएं धारण करते हैं। उधारण, लहसुन तथा प्यास। घनकंदों जैसे क्रूकस, अरूई यानि कोलोकासिया आदी में भोजन उचित मात्रा में संग्रिहित होता है। तथा ये अनेक अपस्थानिक कलिकाएं भी धारण करते हैं। पत्तियों द्वारा कुछ पौधों में मांसल पत्तियों के कटीले यानि खांचे युक्त पाश्व अपस्थानिक कलिकाओं को धारण करते हैं। जब पत्ती मृधा पर गिरती है तो अनुकूल परिस्थितियों में लिकाएं छोटे पौधों में विक्सित हो जाती हैं। नवीन पादप प्रधक होकर सौतंत्र पौधों में विक्सित हो जाते हैं। उधारण, ब्रायो फिलम, बीगोनिया। कृत्रिम काइक प्रवर्थन मालियों तथा भागबानों ने कृत्रिम काइक प्रवर्थन की विभिन पद्धतियां विक्सित की हैं। कटाई, पर्तन, कलम लगाना, मुकुलन और उतक समवर्धनादी कुछ सामान ने पद्धतियां हैं। कटाई, कटाई, जड, तना, अथ्वापत्ति का एक अलग हुआ भाग है, जो की आंशिक रूप से नम्मिट्टी में गड़ा हुआ होता है। अनेक पौधे जैसे गन्ना, गुलाब, नीबु, अंगूर, कोकोआ, बोगेनवीलिया, आधी, कटाई के माध्यम से ही प्रवर्धित किये जाते हैं। पर्तन जनक पौधे से पौधे के अलग होने से पूर्व तनेकी शाखाओं में अपस्थानिक जणे बन जाती हैं। तनेकी शाखा परत कहलाती है, तथा यह प्रक्रिया पर्तन कहलाती है। यह विधी, नीम्बू, अम्रूद, हिपिस्कस, बोगिनवीलिया, चमेली, रस्भरी तथा अनेक सजावटी पौधों में प्रयोग की जाती है। कलम लगाना जनन की इस पद्धती में दो निकटवर्ती संबंधित किस्मों वाले पौधों को एक साथ जोड़ दिया जाता है, जिससे की वे एक पौधे के रूप में ही रहते हैं। पौधे का एक भाग जो की पौधे के अन्ने भाग पर कलम लगाता है, पौधे की कलम यानि साहिकान कहलाता है। तथा वो पौधा जिस पर कलम लगाई जाती है डंठल यानि स्टॉक कहलाता है। उधारण, आम, सेब, मटर, नेम्बू और अम्रूद। मुकुलन मुकुलन में एक वांचनिये पौधे के तने से छाल युक्त एक छोटी कलिका यानि मुकुल ली जाती है। इसके बाद डंठल की छाल में बनाए गई काट यानि दरार में घुसाई जाती है। दोनों को बांध दिया जाता है तथा इने सूखने से बचाया जाता है। उधारण, गुलाब, आलू बुखारा, आदी। उतक समवर्धन समवर्धन विलियम के कृत्रिम माध्यम में पिठक या विलगित पादप कोशिकाओं अथवा पादप उतक के छोटे भागों में नए पादप का निर्मान ही उतक समवर्धन कहलाता है। पादप उतक विभाजित होकर कोशिकाओं के चोटे समवर्धन के लिए हार्मोन पाए जाते हैं। जिससे की पादपक या छोटा पौधा बनता है। बने हुए पादपक को गमलों या मृदा से प्रतिरोपित किया जाता है। जहां वे वृद्धी करके विक्सित पौधे बना सकते हैं। यह बाहे यानि इन्विट्रो सूक्ष्म प्रवर्धन भी कहलाता है। क्योंकि यह प्रक्रिया एक परक्नली यानि टेस्ट्यूब में एक कृत्रिम परियावरण का प्रयोग कर जनक पौधे के बाहर होती है। यह सजावटी पौधों जैसे और्किट, डहेलिया तथा कौर्डनेशन के लिए प्रयोग की जाती है। काइक प्रवर्धन के लाब तथा हानि आए, काइक प्रवर्धन से होने वाले कुछ लाबों तथा हानियों की चर्जा करते हैं। लाब, काइक प्रवर्धन एक सस्ती, आसान तथा तेजी से होने वाली प्रक्रिया है। काइक प्रवर्धन द्वारा जनक, पादप के गुण यानि लक्षण संग्रहित रहते हैं। काईक प्रवर्धन उस पौधे के प्रवर्धन में भी सहायक है, जो की जीवन शक्ती वाले बीज उत्पन्ने नहीं करता है। हानिया, काईक प्रवर्धन से पौधों की संख्या में अविशक्ता से अधिक वृद्धी हो जाती है। इसमें कोई भी जै विभिनता नहीं पाई जाती है। तथा पौधे परियावर्ण के कम अनुकूल हो जाते हैं। जनक पादपों में पाई जाने वाले रोग संततियों में इस्थानांत्रित हो जाते हैं। क्या आप जानते हैं। यकृत में बहुखंडन के दौरान प्लेसमोडियम लगभग एक हजार संतती कोशिकाएं उत्पन्न करता है। जबकि लाल रुधिर कणिकाओं में बहु खंडन के दोरान ये 12 से 24 संतती कोशिकाएं उत्पन्न करता है, जिनें खंड जानू यानी मीरो जोईट कहते हैं। जीन उधार पुनरुद भवन शरीर की खंडित कोशिकाओं के पुनर निर्मान की एक प्रक्रिया है। उधारण मानव में नवीन लाल रुधिर कणिकाओं दोरा मृति लाल रुधिर कणिकाओं का प्रतिस्थापन तथा घाव भरना। पुनर निर्मान यानी पुनरुद पादन, पुनरुद भवन शरीर के खोई हुए भाग के पुनर विकास की एक प्रक्रिया है। उधारण, छिपकली में पूँच, हाइडरा, पिलेनेरिया आती, बुल-बिल छोटी, मासल विशेशी कृत कलिकाएं होती हैं, जब वे भूमी पर गिर जाती हैं, तो नए पादप को जन्म देती हैं. सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं. वह प्रक्रिया, जिसमें वर्तमान यानि मौजूदा जीवों से नए जीव की उत्पत्ति होती है, जनन कहलाती है. अलंगिक जनन में नए जीव एक ही जनक से बनते हैं. कुछ जीव जैसे स्पाइरो गाईरा, समानिता विक्सित होकर, छोटे-छोटे टुकडों में खंडित हो जाते हैं. ये टुकडे अथवा खंड, नए जीव यानि व्यस्टी में विक्सित हो जाते हैं. पौधों जैसे मनी प्लांट, गुलाब, अंगूर आदी में का एक प्रवर्धन कटाई द्वारा होता है. पर्तन में पौधे की शाखा का सिरा भूमी की तरफ मुड यानि जुक जाता है तथा नम मृदा द्वारा ढग जाता है. कलम लगाने में दो निकटवर्ती संबंधित किस्मवाले पौधों को एक साथ जोड दिया जाता है, जिससे कि वे एक पौधे के रूप में ही रहते हैं. जन्तू में अलेंगिक चनन की विभिन प्रक्रियाएं विखंडन, मुकुलन, खंडन तथा पुनरुद भवन हैं. जनक जन्तू के दो या अधिक संतती कोशिकाओं में विभाजित होने की प्रक्रियाएं को खंडन कहते हैं. विखंडन दो प्रकार का होता है, दोईखंडन तथा बहुखंडन. दोईखंडन में दो संतती कोशिकाओं का निर्मान होता है. मुकुलन में एक या एक से अधिक एक कोशिकिये या बहु कोशिकिये बाहिवरिधी जिन्हें कलिकाओं कहते हैं, जनक शरीर के उपर या अंदर उत्पन हो जाती हैं. येस्ट में कलिकाएं एक कोशिकिये होती हैं जबकि हाइट्रा स्पंज आदी में बहु कोशिकिये होती हैं कलिकाएं बहिर्जात अत्वा अंतरजात होती हैं खंडर में जनक का शरीर दो या अधिक भागों में खंडित हो जाता है जिसमें से प्रतेक विक्सित होकर एक जीव का निर्बान करता है पूर्ण रुपेण विभेदित जीवों में अपने काईग भाग से नए जीव के निर्मान की ख्षमता को पुनुरुद भवन कहते हैं निम्न जीवों में पुनुरुद भवन की ख्षमता अधिक होती है